Durga माता का जन्म ही हुआ था बुराई का अंत करने के लिए, दुष्ट राक्षसों को मारने के लिए। और Durga माता को प्रकट सारे भगवान ने मिलके किया था। महिषासुर बहुत ही खतरनाक राक्षस था, जिसने पृथ्वी लोक या फिर ऊपर जितने भी भगवान थे, गोलोक, उसने सब जगह अपना राज्य फैला लिया था और वो हर किसी को परेशान कर रहा था, जिसकी वजह से सारे देवता परेशान थे। उसके बाद Durga माता का उन्होंने जन्म दिया ताकि वो माता जी उसका अंत करे। और नौ दिन तक ये लड़ाई बहुत तगड़ी चली थी और नौ दिन तक महिषासुर भी माता से लड़ा और Durga माता भी इससे बहुत ज़्यादा लड़ाई करी थी। और महिषासुर बोलता है कि मुझे कोई नहीं मार सकता है, मैं भगवान से भी बड़ा हूँ, मुझसे बड़ा इस दुनिया में कोई नहीं है, मैं राजा हूँ और मुझे कोई दुष्ट नारी नहीं मार सकती है, क्योंकि औरत में तो दम ही नहीं है कि वो मुझे मार सके। और यहाँ पर माता हंस रही थी कि मैं तो इसे मार दूंगी, और उन्हें पता भी था कि इसकी मौत मेरे हाथों से ही लिखी हुई है। और Durga माता भगवान थी और उसने गुस्से में इसका अंत किया और इसका गर्दन काट के माता ने फेंक दिया। और नौ दिन की नवरात्रि भी इसी वजह से होती है, क्योंकि इनके नौ रूप थे और इन्होंने नौ रूपों के साथ ही महिषासुर का अंत किया था। और उस टाइम से ही माता की जय जयकार होने लगी है पूरे संसार में। और Durga माता ने इस बात से सारे संसार को बताया कि औरत जाति सबसे बड़ी होती है और औरत Durga का रूप भी हो सकती है।